SP Education में आपका हार्दिक स्वागत है। आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं बिहार शिक्षक भर्ती के बारे में बात करने वाले हैं हम लोग। और जो हम लोगों की क्लासें चल रही हैं उसमें आप लोगों को मालूम है कि हम लोग Business studies की क्लासें कर रहे हैं। उसमें हम लोग बात करते हैं तो हम लोगों ने सबसे पहले हम लोगों ने मानव की क्रियाएं मतलब कि मानवीय क्रियाओं के बारे में जान लिया था कि मानवीय क्रियाओं से क्वेश्चन भी पूछा गया था कि मानवीय क्रियाओं, आर्थिक क्रियाओं से आप क्या समझते हैं, यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया था। तो मानव की क्रियाएं मैंने आप लोगों को पहली क्लास में अच्छी तरीके से बताई हैं। उसके बाद मैंने आप लोगों को मानव की क्रियाओं को कितने भागों में बांटते हैं इस बारे में बताया है कि उसको हम लोग व्यवसाय में बांटते हैं, व्यवसाय, पेशे और रोजगार में बांटते हैं। उन क्रियाओं को हम लोगों ने समझ लिया है। फिर उसके बाद हम लोगों ने फिर उसके बाद हम लोगों ने व्यापार, व्यवसाय के मतलब कि व्यवसाय के बाद हम लोगों ने जाना कि वाणिज्य क्या होता है और वाणिज्य में हम लोग क्या-क्या शामिल करते हैं। तो वाणिज्य में होता है व्यापार, व्या-, वाणिज्य को दो भागों में बांटते हैं, व्यापार प्लस व्यापार के सहायक, दो भागों में बांटते हैं, व्यापार के सहायक में बांटते हैं। तो इस बारे में भी मैंने आप लोगों को बता दिया है। आज हम लोग बात करने वाले हैं कि वाणिज्य को तो हम लोगों ने जान लिया है पहली पिछली क्लास में, लेकिन अब हम लोग जानेंगे कि व्यापार क्या होता है और व्यापार के सहायक क्या होते हैं, उनके बारे में हम लोग आज की क्लास में जानने वाले हैं। तो मैंने आप लोगों को बता दिया है कि आज हम लोग व्यापार, उद्योग के बारे में और प्रत्यक्ष सेवाओं के बारे में जानने वाले हैं, ठीक है। और अगर आप लोगों ने पिछली क्लास को नहीं देखा है तो आप लोग जरूर देखिए, ठीक है, क्योंकि मैं क्लास वाइज क्लास आप लोगों को पूरा जीरो से लेकर आप लोगों को एक एक बात यहाँ पर बताने वाला हूँ, ठीक है, बिल्कुल जीरो से। सर ये क्लास को शुरू करते हैं अपनी क्लास को। और सबसे पहले लिखा हुआ है यहाँ पर व्यापार के बारे में कि व्यापार का मतलब यहाँ पर क्या होता है। व्यापार की इंग्लिश का मतलब होता है Trade जिसे कहते हैं, और व्यापार जो है वो वाणिज्य की प्रमुख शाखा है। ये बात यहाँ पर लिखी हुई है कि ये व्यापार जो है किसकी शाखा है, तो वाणिज्य की जो है प्रमुख शाखा है, वाणिज्य की प्रमुख शाखा है। व्यापार के अंतर्गत वस्तुओं का हम लोग क्या करते हैं, वस्तुओं का क्रय विक्रय जो है वो लाभ कमाने के उद्देश्य से किया जाता है। अगर आप सेवा भाव के लिए करते हैं तो वो व्यापार में नहीं आएगा। अतः व्यापार का आशय क्रेता व विक्रेता, क्रेता का मतलब होता है परचेजर, क्रेता का मतलब यहाँ पर होता है, क्रेता का मतलब होता है खरीदार से, खरीदार से, और विक्रेता का मतलब होता है यहाँ पर बेचने वाले से, बेचने, बेचने वाले से, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि व्यापार का आशय जो है वो क्रेता, क्रेता व विक्रेता, क्रेता व विक्रेता दोनों के पारस्परिक लाभ के लिए, तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि दोनों के क्रेता व विक्रेता के पारस्परिक लाभ के लिए वस्तुओं के विनिमय से है। व्यापार जो है मुख्यतः कितने प्रकार का होता है? तो व्यापार जो है मुख्यतः दो प्रकार का होता है। वो दो प्रकार कौन-कौन से होते हैं? तो एक को कहते हैं देसी व्यापार और एक को कहते हैं विदेशी व्यापार। अब देसी व्यापार कितने प्रकार का होता है तो इसके बारे में जान लेते हैं कि देसी व्यापार जो है, पिछली क्लास में ही मैंने आप लोगों को बताया था कि देसी व्यापार जो है वो तीन प्रकार का होता है। कितने प्रकार का होता है? तो तीन प्रकार का होता है। अब वो कौन-कौन से प्रकार हैं उनको भी जान लेते हैं कि देसी व्यापार जो है वो सबसे पहला लिखा हुआ है देसी व्यापार के बारे में, जिसे कहते हैं होम Trade. देसी व्यापार से तात्पर्य वस्तुओं के उस क्रय विक्रय से है, वस्तुओं के उस क्रय विक्रय से है जो कि देश के भीतर किया जाए, मतलब कि देश के अंदर किया जाता है तो उसे हम देश की देसी व्यापार कहते हैं। और अगर वो व्यापार विदेशों में किया जाता है या बाहर विदेश मतलब किसी दूसरे देश में भेजा जाता है तो वो विदेशी व्यापार में आएगा। इसके अंतर्गत दो तरह से क्रय विक्रय किया जाता है, एक होते हैं थोक और फुटकर, एक होते हैं थोक और फुटकर। देसी व्यापार निम्नलिखित कितने प्रकार का होता है? तो मैंने अभी आप लोगों को बताया है कि तीन प्रकार का होता है। एक होता है स्थानीय व्यापार, एक होता है राज्यीय व्यापार और एक होता है हम लोगों का अंतरराज्यीय व्यापार। स्थानीय व्यापार किसे कहते हैं? तो लोकल Trade, मतलब कि खुद, मतलब कि लोकल के मार्केट में अगर जब हम लोग व्यापार करते हैं तो उसे लोकल स्थानीय व्यापार कहते हैं। जैसे मान लो फल खरीदने होंगे तो हम लोकल के मार्केट में देखेंगे, दूध, मट्ठा, दही, लस्सी, छाछ, इस प्रकार से अगर कोई हमें चीज़ लेनी है तो वो हम स्थानीय व्यापार में देखेंगे, ना कि हम लोग किसी दूसरे राज्य में जाएंगे या फिर कहीं दूर जाएंगे, ठीक है। तो वो लोकल के मार्केट में देखेंगे। जैसे अगर हम लोग बात करते हैं स्थानीय व्यापार, देसी व्यापार का एक पहला प्रकार है स्थानीय व्यापार। यहाँ पर हम बात करते हैं कि यहाँ यह वह व्यापार है जो कि किसी स्थान विशेष तक सीमित होता है, किसी स्थान विशेष तक सीमित होता है। इसमें उपभोक्ता व उत्पादक विक्रेता दोनों ही स्थानीय होते हैं। मतलब कि ऐसे पूछा गया है कि यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो मैं बता देता हूँ कि ऐसे मान लो यहाँ पर दे दिया कि उत्पादक और विक्रेता दोनों स्थानीय होते हैं तो वो कौन से व्यापार में होते हैं, तो आप लोगों को सही आंसर इसका बताना है कि वो स्थानीय व्यापार में होते हैं। अगर हम लोग उदाहरण के तौर पर बात करें तो उदाहरण के लिए जैसे मान लो साग सब्जी अगर खरीदनी है तो लोकल के मारे मार्केट में देखेंगे, दूध, दही, मक्खन, ताज़े फल देखने हैं, ईंटें देखनी है, भूसा आदि का जो व्यापार है वो स्थानीय व्यापार में आएगा। लेकिन हम लोग ईंटों को अब हम लोग यहाँ पर नहीं रख सकते हैं, ठीक है, रख भी सकते हैं और नहीं भी, लेकिन मैंने उदाहरण के रूप में आप लोगों को बता दिया है, ज़्यादातर स्थानीय व्यापार में ही लोग ईंटों को देखते हैं, ठीक है। उसके बाद लिखा हुआ है राज्यीय व्यापार।
तो राज्य व्यापार के बारे में जान लेते हैं कि राज्य व्यापार को कहते हैं इन स्टेट Trade, राज्य व्यापार को। यहाँ पर लिखा हुआ है कि यह, अगर हम लोग बात करते हैं कि यह वह व्यापार है जो किसी राज्य विशेष तक सीमित होता है। यहाँ पर किसी स्थान विशेष तक सीमित है, स्थान विशेष तक सीमित है और यहाँ पर किसी राज्य विशेष तक सीमित होता है तो उसे हम राज्य व्यापार कहते हैं। तो यहाँ पर सीमित होता है। जैसे अगर हम लोग बात करते हैं कि इलाहाबाद है, कानपुर है, लखनऊ है, जैसे यूपी के ये नगर हैं, तो इनको अगर हम लोग मतलब इनके बीच में अगर व्यापार होता है, जैसे मान लो कि उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश है, एक प्रदेश है अपना उत्तर प्रदेश, और उत्तर प्रदेश में इसका जो है लखनऊ है, लखनऊ से जो है सामान मतलब माल जो है खरीदा जाता है और वो कहाँ पर इसको बेचा जाता है, मतलब कि इसका जो है एक स्टेट से मतलब कि एक राज्य से दूसरे राज्य में नहीं हुआ है, एक ही राज्य में हुआ है। तो लखनऊ से यहाँ पर मान लो हम लोग भेजते हैं माल कहाँ पर, कानपुर, ठीक है। जैसे मान लो मध्य प्रदेश की बात करते हैं, मध्य प्रदेश में, तो मध्य प्रदेश में जैसे मान लो कि हम लोगों ने भोपाल भिंड से, भिंड से कहाँ माल भेजा है, भोपाल माल भेजा है, ठीक है। तो इस प्रकार से देखो एक ही राज्य की बात है, एक ही राज्य का जब है तो एक ही राज्य के दो शहरों के बीच में देखो यहाँ पर व्यापार किया जा रहा है तो उसे हम राज्य व्यापार कहेंगे। यहाँ पर लखनऊ से कानपुर और कानपुर से लखनऊ, इस प्रकार से अगर बात की जा-, की जाती है तो यहाँ पर राज्य व्यापार होता है, राज्य व्यापार इसको हम कहेंगे, इन स्टेट Trade कहेंगे, ठीक है। समझ गए होंगे आप लोग कि इलाहाबाद, कानपुर, लखनऊ आदि नगरों के बीच होने वाला जो व्यापार है वो उत्तर प्रदेश राज्य की सीमाओं के अंदर होने के कारण इसे हम राज्य व्यापार कहेंगे। ऐसे मध्य प्रदेश के व्यापार की बात करते हैं, ऐसे हम लोग पश्चिम बंगाल के व्यापार की बात करते हैं, जैसे बिहार की बात करते हैं, ठीक है। तो बिहार में एक स्टेट से दूसरे स्टेट में, जैसे मान लो कि हम लोग भागलपुर से, भागलपुर से और पटना के बीच में अगर हम लोग क्रय विक्रय करते हैं, पटना के बीच में भागलपुर से क्रय, क्रय विक्रय जो है वो पटना के बीच में होता है, या पटना से हम लोग मान लो बलिया के लिए करते हैं, तो इस प्रकार से जो कई मतलब कि एक ही एक ही राज्य के कई जो शहर हैं उनको जोड़ते हैं, तो ये बिहार की बात करते हैं। तो इस प्रकार से हम लोग समझ गए होंगे, आप लोग बिल्कुल समझ गए होंगे कि इस प्रकार से आ सकते हैं, एग्जाम्पल देकर दिए जा सकते हैं, ठीक है, और नहीं भी दिए जा सकते तो अच्छी बात है, ठीक है। लेकिन मैं क्वेश्चन भी आप लोगों को बताऊँगा कि किस प्रकार से क्वेश्चन कहाँ कहाँ से पूछे गए हैं, ठीक है। उसके बाद बात आती है अंतर्राज्यीय व्यापार की। तो अंतर्राज्यीय व्यापार का अर्थ ऐसे व्यापार से है जो एक देश के सीमाओं के अंतर्गत विभिन्न राज्यों के मध्य होता है। उदाहरण के लिए जैसे मान लो उत्तर प्रदेश का माल जो है राजस्थान में और उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश और पंजाब के बीच होने वाला जो व्यापार है वो अंतर्राज्यीय व्यापार कहलाएगा। जैसे मान लो कि अब उत्तर प्रदेश का जो सामान है या उत्तर प्रदेश का जो माल है वो कहाँ पर किसके बीच में व्यापार हो रहा है, उसके बीच में मतलब कि मध्य प्रदेश के बीच में। जरूरी नहीं है कि मध्य प्रदेश ही हो, मतलब हिमाचल प्रदेश भी हो सकता है। उत्तर प्रदेश से कहाँ पर हो रहा है तो हिमाचल प्रदेश में भी हो रहा है, हिमाचल प्रदेश। तो इस प्रकार से जो है दो, दो राज्यों की बात हुई है या दो से अधिक राज्यों की बात हुई है, तो यहाँ पर जो बात करते हैं तो ये जो है व्यापार, ये अंतर्राज्यीय व्यापार है। राज्य जरूर है लेकिन एक ही, एक ही मतलब कि देश के दो राज्यों के मध्य या दो से दो से अधिक राज्यों के मध्य जब व्यापार होता है तो उसे हम अंतर्राज्यीय व्यापार कहते हैं।
ठीक है, तो इसको आप लोग समझ गए होंगे। ठीक है, इसको आप लोग समझ गए होंगे। अब बात आती है कि देसी व्यापार को तो हम लोगों ने समझ लिया है कि देसी व्यापार जो है वो तीन प्रकार का होता है और तीनों प्रकार हम लोगों ने समझ लिए हैं कि एक होता है स्थानीय व्यापार, एक होता है स्थानीय व्यापार, एक होता है राज्यीय व्यापार, राज्यीय व्यापार, और एक होता है अंतरराज्यीय व्यापार, अंतरराज्यीय व्यापार, एक होता है अंतरराज्यीय व्यापार। तो इस प्रकार से हम लोगों ने तीनों के बारे में जान लिया है। अब हम लोग जानते हैं कि विदेशी व्यापार के बारे में क्या होता है, विदेशी व्यापार कितने प्रकार का होता है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग विदेशी व्यापार के बारे में लिखा हुआ है कि विदेशी व्यापार के बारे में लिखा हुआ है कि विदेशी व्यापार से आशय दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक पृथक सत्ताधारी देशों, मतलब कि पृथक मतलब अलग-अलग सत्ताधारी देशों के मध्य जो है वस्तुओं के विनिमय से है यहाँ पर विदेशी व्यापार। विदेशी व्यापार में वस्तुएँ एक देश से एक देश की सीमा को पार करके दूसरे देश की सीमा में प्रवेश करती हैं। तो उदाहरण के लिए अगर हम लोग बात करते हैं कि भारत बांग्लादेश के मध्य होने वाला व्यापार जो है वो विदेशी व्यापार है, या भारत या भारत या अमेरिका के मध्य होने वाला जो व्यापार है वो भी विदेशी व्यापार है, या भारत और चीन के मध्य जो होने वाला व्यापार है, भारत और चीन के मध्य होने वाला व्यापार भी हम लोगों का कैसा व्यापार है, तो वो भी एक तरीके से विदेशी व्यापार है, क्योंकि एक देश की सीमा को पार करके किसी दूसरे देश की सीमा में प्रवेश करती है तो वहाँ पर विदेशी व्यापार है। ठीक है, चाहे भारत बांग्लादेश हो, चाहे भारत भूटान हो, तो इस प्रकार से कोई भी देश हो सकता है। अब हम लोग बात करते हैं कि विदेशी व्यापार जो है वो कितने प्रकार का होता है। तो यहाँ पर देखिए कि विदेशी व्यापार भी अग्रलिखित तीन प्रकार का होता है। अब वो तीनों प्रकार के बारे में जानते हैं। सबसे पहला लिखा हुआ है कि आयात व्यापार। आयात का मतलब होता है कि जब हम एक देश से अपने देश में माल मंगाते हैं या माल खरीदते हैं तो उसे हम आयात कहते हैं। आयात का मतलब आना, ठीक है। इस प्रकार से हम लोग कर सकते हैं इंपोर्ट Trade, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि जब एक देश का क्रेता खरीदार दूसरे देश से माल क्रय करके अपने देश के अंदर लाता है तो उसे तो उसे देश का आयात व्यापार कहेंगे। जैसे बांग्लादेश से आने वाला जूट यहाँ आयात कहलाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे मान लो कि हम लोगों ने फ्रांस से फ्रांस से कोई वस्तु मान लो सामान मंगाया, ठीक, कोई वस्तु मान लो सामान मंगाया है और कहाँ पर मंगाया है, भारत में। तो भारत ने मतलब कि मंगाया है तो इसीलिए इसको खरीदा है, क्रय किया है, इसका क्या किया है, क्रय किया है, और क्रय किया है तो ये क्या है, तो ये आयात है। क्या है, आयात है।
ठीक है, ये इंपोर्ट Trade है, इंपोर्ट Trade है। और दूसरा व्यापार होता है निर्यात व्यापार। निर्यात व्यापार में अगर मान लो कि निर्यात व्यापार से आशय अपने देश से दूसरे देश को माल भेजना है। अब ये तो हो गया कि मान लो हमने अब किसी दूसरे देश से माल खरीदा है। अब ये भी तो हो सकता है कि भारत ने कोई दूसरे देश को सामान बेचा हो, मान लो, ठीक है। तो मान लो हम लोगों ने बेचा है, क्या बेचा है, मान लो हम लोगों ने अमेरिका को, अमेरिका को हम लोगों ने क्या बेचा है, चाय बेची है, चाय मतलब कि बेची है, बेची है, ठीक है। तो इस प्रकार के व्यापार को हम लोग निर्यात व्यापार कहेंगे। तो यहाँ पर जो है निर्यात व्यापार से आशय अपने देश से दूसरे देश को माल भेजने से है। जब विक्रय के कारण देश की सीमाओं के, देश की सीमाओं से बाहर भेजा जाता है या माल जो है वो देश की सीमाओं से बाहर भेजा जाता है तो उसे, तो उसे देश का निर्यात कहेंगे। जैसे भारत, भारत से इंग्लैंड को चाय, ठीक है, भारत से इंग्लैंड को चाय। तो यहाँ पर हम लोगों ने बात कर ली थी कि देसी व्यापार के बारे में, देसी व्यापार कितने प्रकार का होता है, विदेशी व्यापार के बारे में जान लिया था और विदेशी व्यापार में हम लोगों ने जान लिया था कि निर्यात व्यापार क्या है। निर्यात व्यापार जैसे मान लो हम लोग अगर दूसरे देश से मंगाते हैं कोई चीज़ तो वो निर्यात व्यापार है, ठीक है। तो ये बातें मैंने आप लोगों को बताई हैं कि भारत से इंग्लैंड को चाय, जूट या सूती वस्त्र आदि वस्तुएँ जब भेजी जाती हैं तो ये व्यापार भारत के लिए निर्यात का व्यापार जो है कहलाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों ने निर्यात व्यापार के बारे में जान लिया और ये बात आप लोगों को मालूम होगी। लेकिन अगर हम लोगों से क्वेश्चन पूछा जाता है कि पुनर्निर्यात से आप क्या समझते हैं, तो ये तीसरा प्रकार है हम लोगों का विदेशी व्यापार में। ये तीन प्रकार के होते हैं। विदेशी व्यापार जो है वो तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है। एक होता है आयात, आयात होता है, एक होता है निर्यात, ठीक है, एक होता है निर्यात और एक होता है हम लोगों का पुनर्निर्यात, ठीक है। इसी को कहते हैं पुनर्निर्यात, ठीक है, पुनर्निर्यात कहते हैं। तो यहाँ पर निर्यात हेतु आयात भी वर्ड यूज करते हैं, निर्यात हेतु आयात। जब वस्तुओं को किसी एक देश में दूसरे देश से स्थानीय उपयोग के लिए आयात ना करके वहाँ से किसी अन्य देश को निर्यात करने के उद्देश्य से आयात किया जाए तो ऐसे व्यवहार को निर्यात हेतु आयात कहते हैं। जैसे इंग्लैंड से अगर हमने सूती वस्त्र का आयात करके, देखो जैसे हम लोगों ने एक सामान मंगाया है इंग्लैंड से, और इंग्लैंड से हम लोगों ने क्या मंगाया है, कपड़ा, ठीक है। किसने मंगाया है, तो याद रखिए ये भारत ने मंगाया है, ठीक है, हम लोगों ने मंगाया है, तो ये हम लोगों के लिए क्या होगा, तो हम लोगों के लिए ये होगा आयात, ठीक है। लेकिन हमने इसको भारत में यूज़ ना करके हमने इसको किसी दूसरे देश को भेज दिया है। मान लो ये हम लोगों ने भेज दिया है श्रीलंका को भेज दिया है, अब श्रीलंका को भेज दिया है तो ये हम लोगों ने कर दिया है, क्या कर दिया है, ये हम लोगों ने निर्यात कर दिया है। पहले आयात किया था, अब हम लोगों ने इसको निर्यात कर दिया है। तो ये क्या कहलाएगा, तो ये कहलाएगा निर्यात हेतु आयात। निर्यात हेतु आयात ऐसे केस में हम लोग करते हैं, तो इसे हम लोग पुनर्निर्यात व्यापार भी कहते हैं, पुनर्निर्यात व्यापार भी कहते हैं। जैसे इंग्लैंड से सूती वस्त्र का आयात करके फिर उसे बंदरगाह से ही, उसी बंदरगाह से ही पाकिस्तान को निर्यात कर दिया जाए तो ये निर-, आयात हेतु, निर्यात हेतु आयात कहलाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों ने बात की है, एक एक बात आप लोगों को बताएंगे, ऐसी कोई बात नहीं है जो स्किप रह जाएगी, ठीक है। इस प्रकार से पढ़ेंगे जैसे पेड बैचों में पढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। तो बस अगर आप लोगों को अच्छी लग रही हैं क्लासें तो प्लीज़ आप लोग लाइक ज़रूर कर दें, ठीक है। मैं आप लोगों के लिए यहाँ पर देखो शॉर्ट्स की क्लासें जो हैं आप लोगों को Bihar STET, जैसे मान लो कि Bihar STET हुआ था हम लोगों का इस बार Bihar STET, ठीक है। Bihar STET जो है 2024-23 में हुआ था, ठीक है, और उसकी तारीख है हम लोगों की नौ नौ 2023। तो मैं इसके भी क्वेश्चन आप लोगों को शॉर्ट्स में डालूंगा, ठीक है। HPSC जो Haryana public service, Haryana public service commission है उसके भी क्वेश्चन डालूंगा। जो लेटेस्ट में commerce में क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सारे सारे मैं यहाँ पर शॉर्ट्स के माध्यम से आप लोगों को बताऊंगा। कुछ कुछ लोग मैं आप लोगों को कम्युनिटी पोस्ट में भी बताऊंगा, मतलब हर जगह से हम लोग मैं आप लोगों को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश करने वाला हूँ, ठीक है। बस आप लोगों से सपोर्ट चाहिए, थोड़ा सा बस सपोर्ट करिए आप लोग। यहाँ पर हम लोगों ने बात की थी कि वाणिज्य के प्रकार, ठीक है। देखो यहाँ पर हम लोगों ने बात की थी, इस प्रकार से हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं कि एक हम लोगों ने बात की थी वाणिज्य, वाणिज्य के बारे में हम लोगों ने जाना था कि वाणिज्य क्या है, ठीक है। और वाणिज्य के प्रकार की बात करते हैं तो वाणिज्य को हम लोगों ने दो प्रकार से बांट दिया था। वो दो प्रकार कौन से थे, तो एक था हम लोगों का, एक था हम लोगों का व्यापार, ठीक है, एक था हम लोगों का व्यापार और एक था हम लोगों का व्यापार के सहायक, व्यापार के सहायक, ठीक है। और यहाँ पर व्यापार जो है, व्यापार को हम लोगों ने दो भागों में बांट दिया है। वो दो भाग कौन-कौन से हैं, तो एक हम लोगों ने बांटा है, एक को हम लोगों ने बांटा है देसी व्यापार, एक को हम लोगों ने बांटा है देसी व्यापार और एक को हम लोगों ने बांटा है विदेशी व्यापार, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं, ठीक है। अब देसी व्यापार कितने प्रकार का होता है, तो इसको भी हम लोगों ने तीन भागों में बांटा है और इसको भी हम लोगों ने तीन भागों में बांटा है। तो ये भाग मैंने अभी आप लोगों को बताए हैं। अब व्यापार के सहायक की बात करते हैं तो जो व्यापार में सहायता करते हैं उन्हें हम कहते हैं व्यापार के सहायक, ठीक है। व्यापार के सहायक से अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो आप लोग बता सकते हैं। और वाणिज्य को दो भागों में बांटता है तो व्यापार और व्यापार के सहायक, ठीक है। इस बात को भी यहाँ पर याद रखना है, ठीक है।
अब व्यापार के सहायक होते क्या हैं और कौन-कौन से व्यापार के सहायक होते हैं, यहाँ पर हम लोग एक प्रकार और लिख लेते हैं और वो है हमारा अन्य, ठीक है। अन्य को भी हम लोग यहाँ पर रखते हैं, अन्य, ठीक है। तो अन्य भी हम लोगों का व्यापार के सहायक में है और भी ऐसी चीज़ें होती हैं जो व्यापार में सहायता करती हैं, ठीक है। जैसे हम लोग बात करते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है कि व्यापार के सहायक से हमारा अर्थ जो है उन संस्थाओं से है जो व्यापार के विकास में सहायक होती हैं, जो व्यापार के विकास में सहायक होती हैं। ये संस्थाएँ वस्तुओं के क्रय विक्रय में सहायक हैं, ये वस्तुओं के क्रय विक्रय में सहायक हैं। वस्तु का उत्पादन करने में उत्पादकता, उत्पादक या निर्माता करता है, ठीक है। वस्तु का उत्पादन कौन करता है, तो वस्तु का उत्पादन जो है वो उत्पादक करता है या फिर उसे हम निर्माता भी कह सकते हैं। उत्पादन से उपभोक्ता तक, उत्पादन हो गया, अब ये तो है नहीं कि ये माल अपने आप पहुँच जाएगा उपभोक्ता तक, तो उत्पादन से उपभोक्ता तक ये माल पहुंचाना ही हम लोगों का व्यापार के सहायक में आता है। अब इस प्रकार से यहाँ पर कोई वस्तु बन गई और इतनी जो डिस्टेंस है, इतनी जो दूरी को कवर कैसे करेंगे, तो इसके लिए हम लोग उत्पादन से उपभोक्ता तक माल पहुँचाने में बहुत सी बाधाएँ का सामना करना पड़ता है। इन बाधाओं को दूर करने के लिए अपनाई गई क्रियाएँ व्यापार की सहायक क्रियाएँ कही जाती हैं, जो कि कैसी हैं, जो निम्नलिखित हैं। व्यापार की जो क्रियाएँ हैं, व्यापार के जो सहायक हैं, उनके बारे में जानते हैं कि क्या-क्या व्यापार के सहायक हैं। परिवहन एक तरीके से व्यापार में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। क्यों निभाता है? क्योंकि एक वस्तु का इधर से उधर जाना किस प्रकार से होगा, तो ये परिवहन के माध्यम से हम लोग करते हैं। और परिवहन भी हम लोगों को यहाँ पर तीन भागों में बांटते हैं, ठीक है। एक है हम लोगों का थल परिवहन, ठीक है, एक है हम लोगों का थल परिवहन, एक है हम लोगों का जल परिवहन, एक है हम लोगों का जल परिवहन और एक है हम लोगों का वायु परिवहन, वायु परिवहन। तो ये परिवहन भी तीन प्रकार के होते हैं। थल परिवहन में हम लोगों का ट्रक है, रेल है, ये आ जाते हैं। जल परिवहन में स्टीमर है, पनडुब्बी है और ये कई तरीके से पानी के जहाज़ जो हैं वो इसमें हम लोगों के आ जाते हैं। और वायुयान में हम लोगों का हवाई जहाज़ आ जाता है। इस प्रकार से हम लोग समझ सकते हैं, हवाई जहाज़ है, हेलीकॉप्टर है, ये हमारे वायु परिवहन में आते हैं जो व्यापार में सहायता करते हैं। संचार भी हम लोगों का सहायता करता है व्यापार में। एक है हम लोगों का वित्तीय संस्थाएँ, जैसे हम लोगों को बैंकिंग की बात करते हैं, बैंक भी हम लोगों की, ये बैंक जो है वित्तीय संस्थाएँ हैं, तो ये बैंक भी सहायता करते हैं। एक है हम लोगों का बीमा कंपनियाँ भी हम लोगों की सहायक होती हैं, ठीक है, बीमा कंपनियाँ भी हम लोगों की सहायता करती हैं। और विपणन क्रियाएँ भी ये सहायक होती हैं। संग्रहालय जैसे भंडार गृह हैं वो भी हम लोगों के सहायक में आते हैं। और विज्ञापन तो हम लोगों को व्यापार में सहायक ही होते हैं, तो इसलिए इनको भी हम लोगों ने समझ लिया है कि विज्ञापन कैसे होते हैं। अब यहाँ पर डिटेल करने जाएँगे ना तो ये काफ़ी डिटेल हो जाएगा, काफ़ी डिटेल हो जाएगी, इतना डिटेल आता नहीं है वैसे तो।
लेकिन अगर मैंने अध्ययन किया है तो आता तो नहीं है, लेकिन अगर आने लगा तो ये बात अलग है, ठीक है। लेकिन हम लोगों को पूरी उम्मीद है कि ये इसका लेवल जो है ज़्यादा लेवल हाई नहीं होता है, या यूजीसी नेट का जो लेवल है उसमें हम लोगों को ज़रूर ये सब बातें पढ़नी पड़ती हैं। अन्न की बात करते हैं तो अन्न में और भी साधन आते हैं जो अन्न में आते हैं। तो व्यापार के सहायक में आप लोगों से अगर पूछा जाता है तो व्यापार के सहायक में आप लोगों को ये आप लोगों को इन्हीं में से कोई एक आप लोगों को मिल जाएगा या इन्हीं में से कोई एक नहीं मिलेगा। आपसे वो पूछेंगे कि व्यापार के सहायक इनमें से कौन से नहीं है, ठीक है, तो यहाँ से पूछे जा सकते हैं। या फिर वाणिज्य में क्या-क्या हम लोग शामिल करते हैं, तो वाणिज्य में आप बता दीजिएगा कि हम लोग व्यापार को और व्यापार के सहायक को, व्यापार और व्यापार के सहायक बराबर क्या होता है, व्यापार के सहायक बराबर जो होता है वो होता है वाणिज्य, ठीक है। इसका मतलब यहाँ पर बराबर क्या होता है, तो इसी का मतलब ही होता है हम लोगों का वाणिज्य, ठीक है। और वाणिज्य को भी हम लोगों ने, वाणिज्य जो है वो कहाँ से आया है, ठीक है, तो ये बातें मैंने आप लोगों को बताई थी, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखो यहाँ पर उद्योग, अब हम लोग उद्योग के बारे में जानेंगे। उद्योग क्या है, अब उद्योग के बारे में जानते हैं कि वह क्रिया, यहाँ पर लिखा हुआ है कि वह क्रिया जिससे वस्तु का उत्पादन या निर्माण होता है उसे हम उद्योग कहलाती है, ठीक है। वह क्रिया जिससे वस्तु का उत्पादन होता है, क्या होता है, वस्तु का उत्पादन होता है या निर्माण होता है, वो क्या कहलाती है, वो उद्योग कहलाती है। उन उद्योगों से निर्मित वस्तुओं का उपयोग या उपभोक्ता अपनी स्वयं की आवश्यकताओं को पूरा करने में करता है अथवा अन्य उद्योग अपने उत्पादक में करते हैं, तो वो कैसा होता है, तो वो उद्योग कहलाते हैं। अब देखो मैं आप लोगों को बता दूं कि यह कहाँ क्या कहा गया है। जैसे मान लो कि कोई वस्तु का उत्पादन किया है, ठीक है, तो कोई वस्तु का अगर हमने उत्पादन किया है तो वो तो या तो सीधे उपभोक्ता के काम आ जाएगी, अगर सीधे वो उपभोक्ता के काम आती है तो वो अलग वस्तु है, तो वो कौन सी वस्तु है, तो वो उपभोक्ता वस्तु है। कैसी वस्तु है वो, उपभोक्ता वस्तु है, उपभोग्य वस्तु है, उपभोग्य पदार्थ है, उपभोग्य पदार्थ है। कैसा पदार्थ है, उसको हम लोग उपभोग कर सकते हैं। और ऐसी वस्तुएं जो हम जिनसे और भी वस्तुएं बनाते हैं उन्हें हम उत्पादक वस्तुएं कहते हैं, उन्हें हम उत्पादक वस्तुएं कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं तो प्रथम स्थिति में, अगर हम लोग प्रथम स्थिति में देखते हैं, प्रथम स्थिति में उन निर्मित वस्तुओं को उपभोग्य पदार्थ तथा दूसरी स्थिति में उत्पादक पदार्थ कहते हैं। जैसे यदि कोई उद्योग है, उसमें जूते बनाता है, कोई बिस्कुट बनाता है या कपड़े बनाता है, तो इसे हम उपभोग्य पदार्थ या निर्माण करने वाला उद्योग कहेंगे, क्योंकि इन वस्तुओं का उपभोक्ता सीधा उपभोग कर सकता है।
इन वस्तुओं का सीधा उप जो है उपभोक्ता उपयोग कर सकता है, तो ऐसी वस्तुओं को हम लोग कह देते हैं उपभोग्य पदार्थ, ठीक है। और यहाँ पर लिखा हुआ है नेक्स्ट में कि इसके अतिरिक्त कुछ ऐसे पदार्थ भी उत्पादन करते हैं जो ना तो उत्पादक पदार्थ होते हैं और ना ही उनका उपभोग सीधे करते हैं, उन्हें हम अंतिम रूप दूसरे उपभोग द्वारा किया जाता है। जैसे कुछ उद्योग एल्युमिनियम या प्लास्टिक का उत्पादन करते हैं किंतु उनको उपभोग योग्य रूप उद्योगों में दिया जाता है। इन पदार्थों को हम लोग मध्यवर्ती पदार्थ कहते हैं। देखो यहाँ पर हम लोगों ने बात की है कि उपभोग उद्योग क्या है, उद्योग के बारे में जाना कि उद्योग में कौन-कौन सी वस्तुएं बनती हैं, ये जरूर जान लिया कि उत्पादन से लेकर उत्पादन में जैसे मान लो कि जिस वस्तु का हम लोग उत्पादन करते हैं या निर्माण करते हैं, जहाँ पर ये क्रिया की जाती है उसे हम उद्योग कहते हैं। उद्योग में तीन प्रकार की वस्तुएं आती हैं, एक होती हैं उपभोग्य वस्तुएं, एक होती हैं उत्पादक वस्तुएं और एक होती हैं मध्यवर्ती वस्तुएं। तो जो ऐसी वस्तुएं जो डायरेक्ट यूज़ की जाती हैं कस्टमर्स के द्वारा, उपभोक्ताओं के द्वारा, जैसे बिस्कुट है, जूते हैं, कपड़े हैं, तो इन्हें हम उपभोग्य पदार्थ कहेंगे। और कुछ वस्तुएं ऐसी होती हैं जिनसे हम कोई ना कोई वस्तु बनाते हैं, जैसे हम लोग मशीन के पार्ट बनाते हैं, उनसे हम कोई मशीन बनाएंगे वो भी एक तरीके से उत्पादन करेगी, ठीक है। और मध्यवर्ती वस्तुएं वो होती हैं जिनसे हम जो जैसे मान लो कि कुछ एल्युमिनियम पदार्थ बनाते हैं, कुछ प्लास्टिक के उत्पादन करते हैं, किंतु उनका उपभोग, तो उन्हें हम मध्यवर्ती वस्तुएं कहते हैं, ठीक है। तो आप लोग समझ गए होंगे कि यहाँ पर हम लोगों से क्या-क्या बातें पूछी जा सकती हैं, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं कि उद्योग कितने प्रकार के होते हैं। तो उद्योग होते हैं चार प्रकार के। ये क्वेश्चन जरूर पूछा गया है TGT में, ठीक है, यूपी TGT में ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं, वहां पर भी बताएंगे और भी एग्जामों में बताएंगे कि कहाँ कहाँ क्वेश्चन क्या क्या पूछे गए हैं, ठीक है। अब उद्योग के बारे में हम लोग जान लेते हैं कि उद्योग कितने प्रकार के होते हैं। तो यहाँ पर लिखे हुए हैं उद्योग के प्रकार चार प्रकार के होते हैं। एक होते हैं हम लोगों के उत्पत्ति विषयक उद्योग, जिन्हें बोलते हैं जेनेटिक Industry. दूसरे होते हैं हमारे प्राथमिक उद्योग, इन्हें कहते हैं प्राइमरी Industry. और एक होते हैं हम लोगों के निष्कर्षण उद्योग, एक होते हैं हम लोगों के निर्माणी उद्योग। तो ये इनके जो प्रकार हैं ये चार होते हैं। अब निर्माणी उद्योग के पांच प्रकार होते हैं। निर्माणी उद्योग के कितने प्रकार होते हैं? इसके पांच प्रकार होते हैं। जो पांच प्रकार लिखे हुए हैं नीचे, इनको आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। इनसे क्वेश्चन बनता नहीं है, लेकिन अगर बहुत गहराई में क्वेश्चन यूजीसी नेट की बात करें तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। अब लेकिन आप लोगों से यहाँ पर क्वेश्चन पूछे गए हैं कि यहाँ से चार से, और मान लो कि कोई उद्योग के मतलब जैसे मुर्गी पालन दे दिया, अब मुर्गी पालन कौन से उद्योग में आएगा, शिकार करना कौन से उद्योग में आएगा, तो इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। अब यहाँ पर लिखा हुआ है कि उत्पत्ति विषयक उद्योग, अब हम लोग इनके बारे में जानते हैं ये क्या-क्या हैं।
सबसे पहले लिखा हुआ है कि उत्पत्ति विषयक उद्योग में कि ये वे उद्योग हैं जो पौधे व पशुओं की नस्ल बढ़ाने या ब्रीडिंग से संबंधित होते हैं। ठीक है, पौधे मतलब कि जैसे हम लोग जब हम लोग कटिंग करते हैं ना, तो आप लोगों ने देखा होगा कि पौधों में कुछ बट चढ़ाई जाती हैं। ठीक है, बट चढ़ाई जाती हैं मतलब कुछ उसमें नया किया जाता है कुछ पौधों में। तो इस प्रकार से कुछ पशुओं की नस्ल बढ़ाने और ब्रीडिंग से संबंधित होते हैं ये पौधों व पशुओं की नस्ल सुधार कंपनियाँ। ठीक है, नस्ल सुधार कंपनियाँ जैसे मुर्गी पालन है, नस्ल सुधार कंपनियाँ हैं, मुर्गी पालन है, मत्स्य या फिर कैटल ब्रीडिंग है, फार्म हाउस है, इस, इसके कई उदाहरण जो हैं वो इसके उत्पत्ति विषयक उद्योगों में आते हैं। उत्पत्ति विषयक उद्योग याद रखिएगा कि वो उद्योग होते हैं जिनमें हम कोई सी की चीज़ की उत्पत्ति करते हैं, जेनेटिक Industry, कोई किसी चीज़ की उत्पत्ति की जाए जेनेटिक। ठीक है, अब प्राइमरी उद्योग कौन से होते हैं उनके बारे में भी जान लेते हैं, क्योंकि हम लोगों के उद्योग का ये दूसरा प्रकार जो है वो है प्राइमरी उद्योग। अब प्राइमरी उद्योग के बारे में जानते हैं कि ये वो उद्योग होते हैं जिनमें मनुष्य थोड़ा सा शारीरिक परिश्रम करके प्रकृति से प्रदत्त पदार्थ जो है वो प्राप्त करता है। जैसे हम लोग प्रकृति से प्राप्त करेंगे कपास, क्योंकि कपास की खेती करेंगे, जूट प्राप्त करेंगे, गन्ना प्राप्त करेंगे और मछलियों को हम लोग प्राप्त करेंगे। तो मछली पालन एक तरीके से हम लोग बोल सकते हैं कि मछली पालन जो है, मछलियाँ जो हैं, मछलियों का शिकार करना हम लोग यहाँ पर रख सकते हैं और यहाँ पर मुर्गी पालन में हम लोग कर सकते हैं। मुर्गी पालन हम लोगों का जेनेटिक में आ जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है आप लोग याद रखिएगा कि अगर प्राइमरी उद्योगों में हम लोगों ने क्या किया है, थोड़ा सा शारीरिक परिश्रम करके हमने प्रकृति से कोई चीज़ प्राप्त की है। और यहाँ पर हम लोगों ने ऊपर की बात करते हैं उत्पत्ति विषयक उद्योगों में हमने क्या किया है कि पौधों व पशुओं की नस्ल बढ़ाने से संबंधित जो है वो हम लोगों की उत्पत्ति विषयक उद्योगों में आती है। ठीक है, अब हम लोग क्वेश्चन भी करेंगे, जब हम लोग करवाएंगे आप लोगों को क्वेश्चन भी बताएंगे। ठीक है, अब यहाँ पर लिखा हुआ है कि निष्कर्षण उद्योग। अब निष्कर्षण उद्योग के बारे में जान लेते हैं कि निष्कर्षण उद्योग का मतलब क्या है। निष्कर्षण उद्योग का मतलब है कि जब हम किसी चीज़ को निकाल लेते हैं, मतलब कि प्रकृति से जो हमारे पास प्राप्त है उसमें से हम कोई चीज़ निकालें, जैसे कोयला निकालें, ठीक है, खनिज से मतलब कि कोयला निकालें, बालू निकालें हम लोग, जो जैसे मान लो हम लोगों ने देखा होगा कि खनन कार्य होता है, खनन कार्य होता है नदियों से, ठीक है, तो ये भी हम लोगों का निष्कर्षण में आता है। ठीक है, जब हम प्रकृति से कोई चीज़ प्राप्त करते हैं तो वो तो हम लोगों का प्राइमरी में आ जाता है, लेकिन जब हम कोई चीज़ को जैसे पेट्रोल निकालना, ठीक है, कोयला निकालना, तो ये निष्कर्षण है। ये उद्योग जिनका संबंध जो है वो पृथ्वी, सागर, वायु से विभिन्न प्रकार के उपयोगी पदार्थों को प्राप्त करके उन्हें कच्चे माल या निर्मित माल के रूप में प्रयोग करने से है, जैसे खनिज व लकड़ी काटना आदि इसके ज्वलंत उदाहरण हैं। लकड़ी काटना भी हम लोगों का निष्कर्षण में आएगा, क्योंकि हमने वहाँ पर लकड़ी को लगाया नहीं है। अगर लकड़ी को लगाते हैं तो वो प्राइमरी में आ जाता है, लेकिन हमने उसको क्या किया है, काटा है, कटाई की है उसकी। ठीक है, तो एक तरीके से ये हम लोगों का निष्कर्षण है, प्रकृति को हमने निष्कर्षण किया है, उसमें निकाला है। ठीक है, उसके बाद निर्माणी उद्योग का मतलब है कि जब हम कोई चीज़ को निर्माण करें, प्रकृति ने हमें बहुत सी चीज़ें दी हैं, ऐसी कोई चीज़ नहीं है जिसे प्रकृति ने ना दिया हो, बस उसने, मनुष्य ने अपने उसे काबिल बनाया है, अपने अपनी आवश्यकता के हिसाब से उसे बनाया है, तो इसी को हम लोग निर्माण में रखेंगे।
इनसे अभिप्राय उन उद्योगों से है जिनमें कच्चे माल द्वारा पक्का माल तैयार किया जाता है। जैसे हम लोगों ने देखा होगा कि गेहूँ से हम लोग क्या बनाते हैं, ब्रेड बनाते हैं। तो एक तरीके से हम लोगों ने गेहूँ को अपने उपयोगी के उपयोग अपने के हिसाब से बनाया है, ब्रेड बना के, तो ये हम लोगों का निर्माण किया है। कच्चे माल को, कच्चे माल को हम लोगों ने पक्के माल में तैयार किया है। अधिकतर उद्योग जो है वो निर्माणी प्रकृति के होते हैं। इस बात को आप लोग अंडरलाइन कर लीजिए कि अधिकतर उद्योग किस प्रकृति के होते हैं, निर्माणी प्रकृति के होते हैं। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं कि कुछ उदाहरण जो है, जैसे पाटसन से जूट के थैले बनाना, पाटसन जो है उससे जूट के थैले बनाना, कपास से सूत और कपड़ा बनाना, ठीक है, लकड़ी से फर्नीचर बनाना, लुगदी से कागज बनाना, गन्ने से चीनी बनाना, इसके कई उदाहरण जो हैं इस प्रकार से हम लोग रख सकते हैं। अब ये जो है ये कितने प्रकार के होते हैं, ये पांच प्रकार के होते हैं। निर्माणी उद्योग कितने प्रकार के होते हैं, तो एक होते हैं विश्लेषणात्मक उद्योग, एक होते हैं संश्लेषित उद्योग, एक होते हैं प्रक्रिया उद्योग, और एक होते हैं संग्रह उद्योग, और एक होते हैं एकीकरण उद्योग। ठीक है, अगर इनको भी आप लोगों को पढ़ना है तो आप लोग बता दीजिए, मैं आप लोगों को ये भी पढ़ा दूंगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन यहाँ से क्वेश्चन कम पूछे गए हैं, ठीक है। अगर मान लो पूछे, अब आप कहेंगे कि अगर मान लो इस बार पूछ दिए गए तो क्या करेंगे, तो आप लोग इस डाउट को रखिए नहीं, हम इसको जरूर सॉल्व करवा देंगे, करवा देंगे, ठीक है। नहीं तो आप लोगों को कम्युनिटी बॉक्स में जाके मैं आप लोगों को पूरे इन पांचों के प्रकार के बारे में, छः जो पांच हैं उनके प्रकार के बारे में आप लोगों को बता दूंगा, आप लोग आराम से उनको पढ़ लीजिएगा, बिल्कुल सरल लैंग्वेज में बता दूंगा, ठीक है। तो बस आप लोग अपनी सेल्फ स्टडी को करते रहिए। यहाँ पर लिखा हुआ है, इसके बारे में आगे बढ़ते हैं। नोट नंबर में हम लोगों ने एक बात लिखी हुई है जो मैंने अभी आप लोगों को बताई हुई है कि उद्योग व्यवसाय का वह अंग है जिसमें वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन भौतिक साधनों के प्रयोग द्वारा होता है। उद्योगों के माध्यम से वस्तुओं का रूप बदलकर उनकी उपयोगिता में वृद्धि की जाती है। उन्हें हमने बनाया नहीं है, उन्हें हमने की उन, उनको हमने क्या किया, उनकी उपयोगिता में वृद्धि कर ली है। जैसे मैंने क्या किया, हमें एक मेज चाहिए, अब मेज जो है हम लकड़ी बनाएंगे थोड़ा ना, हमने क्या किया कि जो है प्रकृति से हमने लकड़ी ली और लकड़ी को अपने काबिल बनाया है, तो उस लकड़ी को मैंने अपने उपयोगी बनाया है। क्या बनाया है, अपने उपयोगी बनाया है, तो उसकी उपयोगिता में वृद्धि तो वृद्धि ही तो की है हमने। हमने क्या किया, हमने उसकी उपयोगिता में वृद्धि की है। तो इसीलिए क्या लिखा हुआ है कि उद्योग के माध्यम से वस्तुओं का रूप बदलकर उनकी उपयोगिता में वृद्धि की जाती है, यही तो उद्योग है। Industry के बारे में आप लोगों को सारी बातें मैंने बताई कि Industry क्या होती है, ठीक है, ये पूरी डिटेल बताई कि Industry में हम लोग कितनी वस्तुओं का उत्पादन करते हैं, ठीक है। उसके बाद मैंने Industry के प्रकार बताए आप लोगों को और उनके भी प्रकार बताए मैंने आप लोगों को, ठीक है। अब हम लोगों ने पढ़ा था कि देखो, हम लोगों ने पढ़ा था कि व्यावसायिक क्रियाओं का वर्गीकरण, व्यावसायिक क्रियाओं का वर्गीकरण तीन प्रकार से होता है। एक होता है वाणिज्य, एक होता है हम लोगों का उद्योग, और एक होता है प्रत्यक्ष सेवाएं। हम लोगों ने वाणिज्य को जान लिया दो भागों में, ठीक है। एक होता है व्यापार और एक होता है व्यापार के सहायक, व्यापार के सहायक।
ठीक है, एक हम लोगों ने जान लिया व्यापार के सहायक। Industry के बारे में जान लिया, Industry होती है चार प्रकार की, एक होती है उत्पत्ति, एक होती है हम लोगों की प्राथमिक, एक होती है निष्कर्षण और एक होती है हम लोगों की निर्माणी। ठीक है, ये चार प्रकार की हम लोगों की होती है और निर्माणी भी हम लोगों की पांच प्रकार की होती है। तो इनको आप लोग जरूर करिए। अब हम लोगों का लास्ट टॉपिक यहाँ पर रह जाता है प्रत्यक्ष सेवाएं। अब प्रत्यक्ष सेवाएं क्या हैं उनके बारे में भी हम लोग समझ लेते हैं कि प्रत्यक्ष सेवाओं का मतलब क्या है यहाँ पर। ठीक है, प्रत्यक्ष सेवाओं में ज़्यादा नहीं है आप लोगों का, बिल्कुल छोटी सी बात है, आप लोगों को समझ में आ जाएगी। लिखा हुआ है कि जिस तरह से वस्तुओं का क्रय विक्रय किया जाता है ठीक उसी प्रकार से हम लोग सेवाओं का भी क्रय विक्रय करते हैं। जैसे डॉक्टर जो है, डॉक्टर अपनी सेवाएं देता है, वकील जो है वो भी अपनी प्रत्यक्ष सेवाएं देता है, एक नाई जो है वो भी अपनी सेवाएं देता है। ठीक है, कुछ व्यक्ति जो है सेवाएं अर्पित कर अन्य व्यक्तियों की आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं और प्रतिफल स्वरूप जो है धन प्राप्त करते हैं। सेवाएं मुख्यतः दो प्रकार की होती हैं। सेवाएं जो हैं कितने प्रकार की होती हैं, तो सेवाएं जो हैं वो दो प्रकार की होती हैं। एक जो व्यक्तिगत सेवाएं होती हैं, एक कैसी होती हैं, एक होती हैं व्यक्तिगत, एक होती हैं व्यक्तिगत सेवाएं, ठीक है, और एक होती हैं हम लोगों की व्यक्तिगत सेवाएं कहलाती हैं तथा दूसरों को अव्यक्तिगत अथवा सार्वजनिक सेवाएं कहलाती हैं। प्रत्यक्ष सेवाओं में अगर हम लोग बात करते हैं प्रत्यक्ष सेवाओं में, ठीक है, एक होती हैं एक जो व्यक्तिगत सेवाएं कहलाती हैं और इसमें कुछ अधूरा लिखा हुआ है, एक सेकंड। सेवाएं मुख्य रूप से दो प्रकार की होती हैं, एक तो वे जो व्यक्तिगत सेवाएं कहलाती हैं तथा दूसरे जो अव्यक्तिगत अथवा सार्वजनिक सेवाएं कहलाती हैं। प्रत्यक्ष सेवाओं में जैसे डॉक्टर है, वकील है, चार्टर्ड अकाउंटेंट है आदि की सेवाओं को हम लोग शामिल करते हैं। ठीक है, प्रत्यक्ष सेवाओं में हम लोग किसको शामिल करते हैं, एक होती हैं व्यक्तिगत सेवाएं और एक होती हैं हम लोगों की अव्यक्तिगत सेवाएं। ठीक है, दो प्रकार की सेवाएं होती हैं, अव्यक्तिगत सेवाएं। ठीक है, अब यहाँ पर बात आई कि प्रत्यक्ष सेवाओं में हम लोग बात करते हैं, डॉक्टर है, वकील है, जो देखो लिखा हुआ है, अभी मैंने आप लोगों को बताया है कि वकील भी सेवाएं देता है, चार्टर्ड अकाउंटेंट जो सीए होता है वो भी आप लोगों को सेवाएं देता है, एक नाई भी जो है वो भी सेवा देता है। तो व्यक्तिगत सेवाएं वे होती हैं जो सेवा खरीदने वाले व्यक्ति के लाभार्थ की जाती हैं, जैसे डॉक्टर है, वकील है, इंजीनियर की सेवा। अव्यक्तिगत या सार्वजनिक सेवाएं वे होती हैं जो किसी व्यक्ति विशेष के लाभ के लिए नहीं अपितु जनसाधारण के लाभ के लिए की जाती हैं। जैसे पुलिस जो है, पुलिस जो सेवाएं देती है, फौज जो है, हमारे जो फौजी भाई हैं वो हम लोगों को देश की सुरक्षा के लिए जो है चौबीस घंटे जो है तत्पर रहते हैं। तो ये फौज की भर्ती की जो सेवाएं हैं वो भी हम लोग बात करते हैं, वो हमारी अव्यक्तिगत या सार्वजनिक सेवाएं होती हैं। ठीक है, व्यक्तिगत सेवाएं बहुत कुछ व्यक्ति की लगन, क्षमता एवं योग्यता पर निर्भर करती हैं, जबकि सार्वजनिक सेवाएं जो हैं वो सेवा सम्मान, कर्तव्य परायणता, राष्ट्रभक्ति आदि पर आधारित होती हैं। ठीक है, तो यहाँ पर याद रखिएगा, यहाँ पर याद रखिएगा कि अगर कोई आप लोगों से पूछता है कि सेवाएं कितने प्रकार की होती हैं या फिर प्रत्यक्ष सेवाएं कितने प्रकार की होती हैं, फिर ठीक है, प्रत्यक्ष सेवाएं के प्रकार, ठीक है। मैं आप लोगों को यहाँ पर इसलिए लिख के बता देता हूँ कि आप लोगों को ये सारी बातें समझ में आ जाएं, ठीक है। यहाँ पर दो प्रकार की होती हैं। एक होती हैं हम लोगों की व्यक्तिगत सेवाएं, जो एक व्यक्ति को ही हम लोग देते हैं या दो व्यक्तियों को देते हैं, उन्हें कहते हैं व्यक्तिगत सेवाएं, ठीक है। और एक होती हैं हम लोगों की अव्यक्तिगत सेवाएं, अव्यक्तिगत अव्यक्तिगत सेवाएं। अब ये क्या होती हैं, तो ये जैसे हम लोग बात करते हैं ये सभी को दी जाती हैं, इसीलिए इन्हें सार्वजनिक सेवाएं भी कहते हैं, सार्वजनिक सेवाएं। जैसे पुलिस जो है, पुलिस जो है सभी के लिए होती है। फौज जो है, फौजी जो भाई हैं वो भी हम लोगों के सभी के लिए सेवाएं देते हैं। तो ये पुलिस की जो द्वारा जो सेवाएं दी जाती हैं और फौज के द्वारा जो सेवाएं दी जाती हैं वो अव्यक्तिगत या सार्वजनिक सेवाएं होती हैं, जो विशेष, जो व्यक्ति विशेष के लाभ के लिए नहीं अपितु जनसाधारण के लाभ के लिए की जाती हैं। और व्यक्तिगत सेवाएं वो होती हैं जो अपने लाभ के लिए की जाती हैं, जैसे डॉक्टर की बात करते हैं, वकील की बात करते हैं, चार्टेड अकाउंटेंट की बात करते हैं। तो इस प्रकार से आप लोगों को, मैंने आप लोगों को कोशिश की है ये समझाने की कि आप लोगों को समझ में आ जाए, कम शब्दों में आप लोगों को बताया है, इतनी डिटेल बहुत है आप लोगों के लिए और इससे ज़्यादा है भी नहीं, ठीक है। अब यहाँ पर जो है मैंने क्लासें यहाँ पर रखी हुई हैं कि ये अगर आप लोगों ने क्लास नहीं देखी है मानवीय क्रियाओं की तो आप लोग जरूर देखिए। यहाँ से क्वेश्चन तो पूछा ही गया था, दोनों बार exam में पूछा गया था, चाहे वन की बात करें, चाहे हम लोग जो बिहार शिक्षक भर्ती की 2.0 की बात करें, चाहे 1.0 की बात करें, दोनों में यहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछा गया था, ठीक है। और यहाँ पर क्वेश्चन भी पूछे गए हैं, ठीक है, लेकिन अदर exam में पूछे गए हैं तो उनको भी आप लोग जरूर करिए, क्योंकि कॉन्सेप्ट तभी क्लियर होगा जब क्रम से चलेंगे और अच्छी तरीके से चलेंगे, ठीक है। और ये क्लास नंबर जो है आप लोगों की कौन सी है, तो ये क्लास नंबर थर्ड है। मैंने Playlist बना दी है, कोई आप लोगों को खोजने की जरूरत भी नहीं है, आप लोगों को आराम से मिल जाएगी। BPSC PGT के बाद BPSC PGT से मैंने एक Business study की जो Playlist बनाई है उसको आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग SP Education channel को ज़्यादा से ज़्यादा लोग सब्सक्राइब करवाएं, ठीक है। और भी जो आपके भाई बंधु हैं जो, जो आप लोगों को पढ़ना चाहते हैं, करना चाहते हैं, ठीक है, तो उनको भी आप लोग करवाएं। तो आज की क्लास के लिए thank you, thank you for watching.